दोस्तों, ये है टाटा की xenon pickup. भाई, ये गाड़ी कमर्शियल व्हीकलों की किंग है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, पहले आप इसके अंदर में देखिए। इसमें ज़्यादा फीचर्स वगैरह तो नहीं मिलते हैं, लेकिन इधर हेडलैम्प, लेवल एडजस्टर वगैरह दिए गए हैं। बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर एनालॉग में ही मिलते हैं। बीच में एकदम छोटा सा सिंपल सा इंटीरियर देखने को मिल जाता है। और ऊपर में यहाँ सनवाइज़र वगैरह दिए गए हैं। और बीच में आपको एकदम बढ़िया वाला केबिन लैंप मिल जाता है। और दोस्तों, भले ही ये गाड़ी पिकअप है, लेकिन इसमें ड्राइवर के लिए कंफर्ट मिल जाता है, क्योंकि इसमें एक तो पावर स्टीयरिंग आ जाती है, प्लस तीन हज़ार सीसी का दमदार इंजन मिल जाता है, जो 223 एनएम के लगभग टॉर्क दे देता है, जिससे ड्राइविंग काफ़ी आसान हो जाती है। और इधर देखें तो आगे से थोड़ा सा डेंट है, गाड़ी लड़ चुकी है। और यहाँ इसके कमर्शियल टायर लगे हुए हैं। और इसके साइज़ की बात करें तो 215 75 आर सोलह इंचेस के टायर मिल जाते हैं इसमें। और इसमें आगे दोनों डिस्क ब्रेक मिलते हैं और पीछे जो है कि ड्रम ब्रेक मिल जाता है। वैसे इसकी फोर बाई फोर वेरिएंट भी आती है, जिसमें डबल केबिन होती है और उसमें एसी वगैरह, पावर विंडो का ऑप्शन सब मिल जाता है। अच्छा, अब इसी के बगल में जो है कि खड़ी है टाटा की योद्धा, जो कि इसकी अपडेटेड वर्जन है। भाई अगर इसके लुक की बात करें ना, तो इसका लुक जो है कि बिग एसयूवी को टक्कर देता है और दोनों लगभग फ्रंट से सेम ही दिखती हैं। हालांकि इसके हेडलैम्प को थोड़ा सा चेंज किया गया है, इसमें हेलोजन लैंप मिल जाता है, टर्न इंडिकेटर, और नीचे के लिए क्रोम सेटअप में थोड़ा सा डिज़ाइन मिल जाती है। बाकी इसकी ग्रिल वगैरह तो ब्लैक में ही दिए गए हैं। बाकी यार अगर आप इसकी double cabin four by four लो ना, तो भाई इसमें गाड़ी लुक वगैरह के मामले में अपने कम प्राइस रेंज के हिसाब से इसुजू की डी मैक्स को टक्कर देगी। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि फोर बाई फोर में जो है कि पावर विंडो वगैरह सब मिल जाते हैं इसमें। और ऑफ रोडिंग में तो भाई पूछना ही नहीं है, तीन हज़ार सीसी का दमदार इंजन मिल रहा है इसमें। बाकी यहाँ फेंडर पर इंडिकेटर वगैरह मिल जाते हैं और इसकी टायर साइज भी वही xenon वाली है। बाकी ये चढ़ने के लिए दिया गया है लोहे का फुट रेस्ट या फिर आप जो भी कह लें। बाकी इसके अंदर में केबिन और डैशबोर्ड वगैरह जो है कि लगभग सेम ही मिल जाते हैं। हाँ, इसकी स्टीयरिंग में थोड़ा सा अपडेट किया गया है और न्यू लुक में दे रखी है, जो कि काफ़ी अपडेटेड फील होती है। बाकी इसके पीछे में देखें तो अपना टेल लैंप वगैरह मिल जाते हैं। और भाई इस गाड़ी में लोड खींचने की क्षमता तो बहुत है, इसमें कोई शक नहीं है, आप सभी को पता है। और यहाँ पर नीचे देखते हैं तो यहाँ पर इसका स्पेयर व्हील टंगा हुआ मिल जाता है। तो दोस्तों ये रही टाटा की ज़्यादा यूज होने वाली कमर्शियल व्हीकल का क्विक रिव्यू। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही कारों के रिव्यू के डिटेल वीडियो आपको मिलते रहें।